नमस्कार दोस्तों, भूपेंद्र सिंह आप सभी का फिर से Exam GURU में स्वागत करता हूं। दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के संदर्भ में हम आपके सामने बहुत बड़े अपडेट लेकर आए हैं। दोस्तों, यह जो वीडियो होगा आज उत्तर कुंजी प्रकरण से संबंधित होगा। जैसा कि दोस्तों आप सभी जान जानते हैं कि इसमें हाई कोर्ट डबल बेंच में जो सुनवाई चल रही है उत्तर कुंजी और एमआरसी मुद्दे को लेकर सुनवाई चल रही है। तो वहीं आप सबको बता चलें, जो उत्तर कुंजी मामला इस समय बहुत जोर जोर पकड़े हुए है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से दिशा निर्देश मिल चुके हैं कि इस मामले को शीघ्र ही दो माह में सुलझा जाए। तो दोस्तों, यह जो याचिका है, जो मैन याचिका ऋषभ मिश्रा की जो टीम की जो याचिका है, उससे कौन कौन सी याचिका कनेक्ट है, आज हम उन सभी बिंदु पर विश्लेषण करेंगे। और वहीं आप सबको बता चलें कि तीन से चार अंक होने वाले जो तीन या चार अंक से जो फेल अभ्यर्थी हैं, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने के संकेत मिल रहे हैं। तो दोस्तों, फटाफट वीडियो को शुरू करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को भी शेयर करें, क्योंकि जो पल पल की अपडेट होती है वो भी हम आप सभी के सामने अवश्य लेकर आए। दोस्तों, चलते हैं न्यूज़ की तरफ। जो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब एग्ज़ाम हुआ था और एग्ज़ाम होने के बाद में जितने भी इसकी जो आंसर की निकली थी, आंसर की और जो पीएनपी द्वारा आंसर की जारी की गई थी और जो वास्तविक आंसर हैं, उन सब में बहुत बड़ा अंतर देखने को आप सभी को मिला। कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जिन पर पीएनपी ने सही माना है, किंतु खुद जो पीएनपी जो परिषद की किताबें हैं उनका आंसर उनमें कुछ और दिया गया है, मतलब बच्चों को कुछ और पढ़ाया जा रहा है। दोस्तों, इन सभी को सबूत के तौर पर कलेक्ट किया गया और न्यायालय के सामने प्रस्तुत किया गया। जैसा कि आप सब जानते हैं, जो परिषदीय स्कूल होते हैं इन सभी में उत्तर कुंजी उत्तर जो थे वो अलग थे और जो पीएनपी के द्वारा जो आंसर लाए गए थे वो अलग थे। तो उसी को देखते हुए कोर्ट के सामने जब इन सबूतों को प्रस्तुत किया तो हमारी लाइव सुनवाई में लगभग दो अंक दो क्वेश्चन ऐसे थे जिन पर जज साहब अंक देने के लिए राजी हो चुके थे, किंतु वकीलों का जो एक समूह था, जो उनकी मंडली थी, उन्होंने वकील उन्होंने जज साहब से लगभग तीन से चार क्वेश्चनों की इसमें मांग कर डाली कि इतने क्वेश्चन सही बैठ रहे हैं, आप इतने क्वेश्चन अभ्यर्थी को दे दें। और मैं ये भी दावे के साथ कह सकता हूँ कि लगभग तीन या चार अंक अवश्य अभ्यर्थी को मिलने वाले हैं और उनका भला होता है इसमें अवश्य दिखा, क्योंकि कुछ अभ्यर्थी बॉर्डर लाइन पर ऐसे हैं, अगर उनको एक नंबर भी मिल जाए तो इस भर्ती में अपनी जगह सुनिश्चित कर लेंगे। और सबसे ज़्यादा फ़ायदा तो उन शिक्षा मित्रों को होने वाला है जिनको लगभग 25 अंक का गुणांक, सॉरी 25 गुणांक का भारांक उनको मिल रहा है। उनका एक नंबर बढ़ते के साथ ही उनका होम डिस्ट्रिक्ट पक्का हो जाएगा। दोस्तों, आज ये वीडियो जो है इसी के संदर्भ में हमने ये बनाई है।
तो दोस्तों, आज की जो वीडियो इसी मुद्दे पर हमने बनाई गई है। तो वहीं एक बात आप सबको बता चले, जैसे कि आप सब जानते हैं कि बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस में ऐसा मामला इसी कंडीशन का देखने को मिला था, जिसमें लगभग ग्यारह सौ याचियों को जॉब मिल गई थी। उसमें कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी थे कि ग्यारह का एग्ज़ाम नहीं दिया था, बारह में उन्होंने एग्ज़ाम दिया और बारह में पास होकर राशि लिस्ट में शामिल हो गए। और फेलियर भी कुछ अभ्यर्थी थे जिनको जॉब मिल गई और कोर्ट के द्वारा उनको पक्का भी इसमें कर दिया गया है। तो वही कंडीशन अब आपको इस भर्ती में देखने के लिए मिल रही है, क्योंकि ऋषभ मिश्रा की जो मेन याचिका है उससे ऐसी कितनी याचिकाएँ हैं वो आप सबको दिखाना चाहते हैं। और सभी याचीगण अपने अपनी जो याचिका करता है साथ जुड़े, उनसे संपर्क करें और अपना आई ए नंबर और कितने नंबर पर है वो सभी जांच ले, क्योंकि जैसे सुनवाई होगी अगर बाई चांस तीन या चार अंक नहीं मिलते हैं तो कहीं ना कहीं याची लाभ मिलने की पूरी पूरी संभावना हो जाएगी। जैसा कि आप ये भी जानते हैं कि अड़सठ पाँच सौ में जो भी हाल में भर्ती हुई थी, जो भी अब याचियों के नंबर बढ़ रहे हैं वो केवल याची हैं। जिन व्यक्तियों के नंबर इसमें बढ़ते आ रहे हैं वो केवल याची ही हैं और याची लाभ से ही उनको ज्वाइनिंग मिलती जा रही है। तो दोस्तों, आप सबको दिखाते हैं कौन कौन सी लिस्ट में शामिल है। आप सभी देख रहे हैं कि the high court judicial at Allahabad Lucknow bench की है। इसमें आप देख पा रहे हैं सभी जो सीरियल नंबर है एट जीरो फाइव सिक्स बटा two thousand twenty Rishabh Mishra and others. और इनके जो वकील हैं, वकील भी आप देख सक देख सकते हैं। इसमें जो वकील देखा है कि इसमें ललित प्रसाद मिश्रा और अमित कुमार भदौरिया जी, ये इनके वकील हैं जो इस केस को हैंडल करे हुए हैं। और इसमें कितने याचिका हैं वो हम आपको दिखाते हैं। फर्स्ट नंबर आप देखेंगे वन नाइन एट थ्री, ये प्रीति सिंह की है। और नेक्स्ट है एट टू टू फाइव, ये राजेश सिंह त्रिपाठी की है। और next eight two three three, ये कुमारी शिखा तिवारी की है। और इसमें एट टू थ्री सिक्स ये राशि राय की है। और एट टू फोर वन जो कि शिखा सिंह के नाम से या, याचिका डली गई है। और वहीं आप इसमें देखेंगे कि eight zero five seven Rajiv Kumar Rajiv Kumar की है। और जो अगला है इसमें एट जीरो सिक्स टू जो अनु, अनुराग यादव जी की हैं। और वहीं eight zero six three Amit Tripathi, eight zero seven one Mahesh Kumar और eight zero eight five Pradeep Kumar, इन सब की ये याचिका है। आप सभी अपने याचिका से जो याचिका करता है उनसे कनेक्ट हो जाएं और उनमें आप शीघ्र देख लें। Eight zero nine six Indra Diwan Singh की है और eight zero nine nine Shivani Verma की। और नेक्स्ट है इसमें eight zero two five Rakesh Kumar Tiwari और एट वन जीरो वन जो मनोज कुमार पाल है उनके नाम से है। और eight zero two eight Sushil Kumar Mishra के नाम से याचिका पड़ी हुई है। तो दो, दोस्तों आप सभी अपने याचीगण से संपर्क करें और उनसे संपर्क भी साधे रखें। Eight zero three one Abhishek Mishra, eight zero eight nine Ram Suresh और एट one nine zero Dinesh Kumar eight one nine one Himani Gupta के नाम से है और eight one nine three Sudhir Kumar और eight two double zero Akhileshwar के नाम से याचिका इसमें पड़ी हुई है। और इसमें नेक्स्ट देखेंगे eight two zero five Rajkumar Mishra और दीपान, दीपा, Deepshikha eight two eight five eight Richa Mishra और eight two seven nine Shalini Yadav के नाम से इसमें याचिका इसमें पड़ी हुई हैं। दोस्तों सभी आप सब देख सकते हैं तो टाइम बोलने में टाइम इसमें काफ़ी लग जाएगा मैं और इसको मैं आराम सभी को दिखाता हूँ। चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी इसमें ले सकते हैं, क्योंकि जिस याचिका से जो कनेक्ट है स्क्रीनशॉट लें और सभी अपने याचीगण और वकीलों से संपर्क करें, क्योंकि जैसे ही सुनवाई चलेगी सारी याचिकाएं एक साथ बंच हैं और ये कोर्ट में ये रिप्रेजेंट करना होता है हर बार। और जैसे ही जब सुनवाई होती है तो सभी को बारी देखने के टाइम नहीं मिलता, जो उनके जो आज जो जज के सहायक होते हैं वही इन याचिकाओं को देखते हैं। तो जो भी जुड़े हैं आप सब देख सकते हैं। ये छः पेज की पीडीएफ है और छः पेज की पीडीएफ में जितने याचीगण हैं वो अपना नाम इसमें देख सकते हैं। उनके नाम से जो ऋषभ मिश्रा की टीम से जुड़े हुए हैं वो इसमें अपना लगातार देख सकते हैं, क्योंकि बाई चांस अगर नंबर नहीं बढ़े जज ने बढ़ाए तो याची लाभ मिलने की इसमें पूरी पूरी संभावना बन जाएगी। जैसा कि दो हज़ार अठ दो हज़ार ग्यारह में हुआ था और अड़सठ पाँच सौ में अभी भी यह प्रोसेस चल रहा है कि जिनके नंबर बढ़ रहे हैं वो केवल याची हैं और याचिकों को ही नंबर बढ़ने पर उनकी नियुक्तियाँ इसमें दी जा रही हैं। आप देख सकते हैं धीरे धीरे मैं कर रहा हूँ, इसका चाहे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। छः पेज की ये पीडीएफ है। तो इसमें आप सभी अपने याचीगण से जुड़ें और इस हमेशा टीम से भी संपर्क साधे रखें और हो सकता है कि कुछ हेल्प की आवश्यकता पड़े तो उनको अवश्य रूप से उनको हेल्प भी करें, क्योंकि कुछ याची ऐसे हैं कि उनसे संपर्क नहीं करते और उनका याची लिस्ट में उनका नाम भी है। जैसा कि आप दोस्तों आप सभी ने देखा, अपना याची लिस्ट में नाम देख सकते हैं और सभी इसे हमेशा टीम से कनेक्ट में रहें, क्योंकि याची लाभ मिलने की पूरी पूरी संभावना इसमें बन रही है। तो प्लीज़ जो भाई बहन चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को भी शेयर करें। थैंक यू, तो धन्यवाद आप सभी का। भूपेंद्र सिंह।